हेलो बच्चों, BioChem with VisHal में आपका स्वागत है। हम VisHal sir, हम लोग सॉल्यूशन चैप्टर में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ रहे थे। इसके पहले हमने काफ़ी कुछ चीज़ें पढ़ ली हैं। अब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जिस जो कि चार होती थी, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या था, डिप्रेशन ऑफ क्या वेपर प्रेशर, तीसरा Elevation Of Boiling Point, फिर, फिर क्या था डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट। तो जिसमें से हम लोगों ने दो अब तक पढ़ लिया है। अब आज हम लोगों को थर्ड पढ़ना है, क्या, Elevation Of Boiling Point, क्वथनांक का उन्नयन पढ़ना है। ये थर्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों में से जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करे, और हाँ खुद भी पढ़ें और अपने फ्रेंड को भी बताएँ जिससे कि सबको फ़ायदा हो सके। ठीक है, तो आइए आज के हम अपने टॉपिक पे आते हैं, Elevation Of Boiling Point. इसका हिंदी क्या होता है, क्वथनांक का उन्नयन। ठीक, Elevation Of Boiling Point, क्वथनांक का उन्नयन। ठीक, सबसे पहले हमें यही जानना होगा कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, क्वथनांक क्या होता है। ये एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, अणुसंख्यक गुण है, जो कि इस किसी भी सोल्यूशन में सॉल्यूट के मोल या मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करता है। हम बताए थे ऐसा गुण जो किसी विलयन में विलेय के मोल या मोल प्रभाज पे निर्भर करे तो उसे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कहते हैं। और आपको ये प्रूव करना है कि Elevation Of Boiling Point, क्वथनांक का उन्नयन, उन्नयन मतलब बढ़ोतरी, इंक्रीजिंग, कि क्वथनांक का उन्नयन एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, एक अणुसंख्यक गुण है। मतलब आपको इसमें प्रूव करके दिखाना होगा कि ये मोल पे या मोल के फ्रैक्शन पे डिपेंड कर रहा है, जिससे मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करते ही ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में चेंज हो जाएगा। ठीक, तो सबसे पहले हमारे माइंड में यही क्वेश्चन आएगा, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। हम पहले बता चुके हैं, फिर भी हम आज एक बार फिर से बता रहे हैं। बॉइलिंग पॉइंट जिसको आप क्या कहते हैं, क्वथनांक। क्या कहते हैं, वह ताप जिसपे किसी पदार्थ का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो उसे क्वथनांक कहते हैं। क्या कह रहे हैं कि वह टेम्परेचर है ना जिसपे किसी भी पदार्थ का वेपर प्रेशर, ठीक, वह टेम्परेचर जिसपे किसी भी पदार्थ का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाए, दोनों आपस में इक्वल हो जाए, तो उसी को क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। देखो कितना इजी है, कैसे बोलोगे, देखो वह ताप या वह टेम्परेचर जिसपे किसी भी पदार्थ का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाए तो उसे क्वथनांक कहते हैं, और उस क्वथनांक पे वो वस्तु, वो चीज़ उबलने लगती है, बॉयल करने लगती है। तो क्वथनांक क्लियर हुआ। ये एक टेम्परेचर होता है जिसपे किसी भी पदार्थ का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है, तो उसे हम कहते हैं क्या, बॉइलिंग पॉइंट। ठीक, अब देखिए, अब हमको प्रूव करना है कि Elevation Of Boiling Point एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। ठीक, कि क्वथनांक का उन्नयन एक अणुसंख्यक गुण है, इस बात को प्रूव करना है। तो कितना आसानी से हम प्रूव करते हैं, देखिए सिंपल सी बात है। आप वेपर प्रेशर वाला याद कीजिए, डिप्रेशन ऑफ वेपर प्रेशर, वाष्प दाब का अवनमन, जैसे प्रूव किए थे बिल्कुल उसी तरीके से होगा। देखिए हम क्या करते हैं, हम दो बीकर ले लेते हैं, दो बीकर हमने ले लिया, दोनों में प्योर अभी सॉल्वेंट लिया है, कुछ भी डाला नहीं है, प्योर सॉल्वेंट यानी वाटर है। क्या है भाई, ये सॉल्वेंट है, ये भी क्या है, सॉल्वेंट है। ठीक, क्या कहा किया हमने, दो बीकर ले लिया, दोनों में अभी प्योर सॉल्वेंट है। दूसरे वाले में हमने नॉन वोलाटाइल डाल दिया पदार्थ, नॉन वोलाटाइल मतलब अवाष्पशील, इसमें कुछ ऐसा डाल दिया कि जो कितनों हीट करोगे वो वेपर के फॉर्म में चेंज नहीं होगा, नॉन वोलाटाइल डाल दिया, अवाष्पशील पदार्थ डाल दिया। ठीक, आप जानते हैं क्या कि टेम्परेचर बढ़ाने पर वेपर प्रेशर बढ़ता है। क्या टेम्परेचर बढ़ाने पर वेपर प्रेशर बढ़ता है और नॉन वोलाटाइल सोल्यूशन का वेपर प्रेशर घट जाता है, जिससे क्वथनांक बढ़ता है। देखो कैसे, अब जब इसमें प्योर सॉल्वेंट है, जब इसको हीट करोगे तो हीट करने के बाद इसके मॉलिक्यूल जा करके ऊपर दीवार से टकराएंगे और इसका वेपर प्रेशर क्रिएट होगा। ठीक, आप याद करो वेपर प्रेशर क्रिएट होगा तो उस समय जिस जो इसका क्वथनांक होगा मान लो टी नॉट है। ठीक, अब जब इसमें नॉन वोलाटाइल आप कुछ डाल दिए तो अब डालने के बाद अब जब इसको हीट करोगे तो इसका जो क्वथनांक क्रिएट होगा उसको हम मान लेते हैं टी है। ठीक, तो देखो अब हमारी बात समझना आराम से, ये वैल्यू बड़ी है और ये छोटी है, कैसे अब बताओ। आप वाटर ले लो और सॉल्ट ले लो, हम पूछेंगे किसका क्वथनांक ज़्यादा है, तो आप कैसे बताओगे? वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल हो जाता है और सॉल्ट क्या होता है, ये कम से कम इसको 1000 डिग्री सेल्सियस लेके जाना होगा। ठीक, तो जब ये 100 पे बॉयल हो रहा है, ये 1000 पे बॉयल हो रहा है, तो बताओ कौन ज़्यादा टेम्परेचर पे बॉयल हो रहा है? सॉल्ट। तो इसका बॉइलिंग पॉइंट या क्वथनांक क्या है, ज़्यादा, और इसका क्या है, कम। मतलब जिसको जितना ज़्यादा टेम्परेचर देना होगा उसकी बॉइलिंग पॉइंट उतना अधिक, और जितना कम देना होगा बॉइलिंग पॉइंट उतना कम। ठीक, तो अब इसमें कुछ नहीं हम डाले थे इसलिए इसको हीट किए फटाक से उड़ गया, तो बॉइलिंग पॉइंट टी नॉट। अब इसमें जैसे ही नॉन वोलाटाइल डाले तो क्या किया, मॉलिक्यूल को पकड़ लिया, हीट करने पर उसको उड़ने नहीं दे रहा था, लेकिन हमको उड़ाना है, इसलिए हम उसको टेम्परेचर की वैल्यू क्या किए, हाई किए। जब टेम्परेचर ज़्यादा किए तब जा कर के उड़ा। तो बताओ इन दोनों में से किसमें एक्स्ट्रा टेम्परेचर देना पड़ा, इसमें, इसलिए इसका क्वथनांक टी ज़्यादा है और इसका क्वथनांक टी नॉट कम है। यही बात हम कह रहे थे कि जब नॉन वोलाटाइल डालते हैं कोई भी सॉल्यूट सॉल्यूशन में तो उसका क्या होता है, वेपर प्रेशर बढ़ जाता है, जिससे क्वथनांक, अरे वेपर प्रेशर सॉरी घट जाता है, जिससे क्वथनांक बढ़ जाता है। आप सीधी सी बात याद रखिएगा कि प्योर सॉल्वेंट का क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट के कंपेरिजन में नॉन वोलाटाइल वाले सॉल्यूशन का, ये अब सॉल्वेंट न होकर के ये सॉल्यूशन हो गया, सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट इसका ज़्यादा होता है, ये हाई होगा, ये कम होगा। क्लियर हुआ? क्यों? क्योंकि इसमें कुछ नहीं है, हीट किए फटाक से उड़ा, इसमें नॉन वोलाटाइल है, हीट किए उड़ा नहीं, इसलिए ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ा, और जितना टेम्परेचर जो ज़्यादा दे रहे हैं उसी से इसका क्वथनांक या बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है। यानी प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट के कंपेरिजन में नॉन वोलाटाइल यानी किसी सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। ठीक, अब हम दोनों में पूछे इसी क्वथनांक में अंतर कितना है, कि आखिर क्वथनांक में उन्नयन कितना है, यानी Elevation Of Boiling Point कितना है। ठीक, अगर हम यही आपसे पूछ रहे हैं कि बताइए Elevation Of Boiling Point कितना है, यानी क्वथनांक में उन्नयन कितना है, तो आप क्या कहोगे? अब एक क्वथनांक में उन्नयन, इसको हम डेल्टा टीबी से शो करते हैं। कैसे दिखाते हैं? डेल्टा टीबी। क्यों? क्योंकि डेल क्यों? क्योंकि वैल्यू छोटी है, और टीबी यानी बॉइलिंग, ये टी यानी टेम्परेचर है और बी यानी बॉइलिंग पॉइंट है। ठीक, इसलिए Elevation Of Boiling Point को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डेल्टा टीबी से। अब delta TB equal to क्या होगा? बड़ी वैल्यू क्या है? टी माइनस टी नॉट। कोई दिक्कत नहीं ना? इतने से कोई दिक्कत नहीं ना हुआ कि डेल्टा टीबी यानी क्वथनांक में उन्नयन कितना है। अगर हम पूछे कि क्वथनांक में कितना बढ़ा, तो आप कहेंगे कि बड़ा वाले में से छोटा को घटा दीजिए, जो वैल्यू आएगी वही बढ़ा। और वही तो हम पूछ रहे हैं कि क्वथनांक में उन्नयन यानी एलिवेशन कितना हुआ, तो आप कह रहे हो बड़े वैल्यू से छोटा घटा दीजिए उतना हुआ। तो delta T B equal to क्या हो जाएगा? टी माइनस टी नॉट। ठीक, अब इससे हमें क्या पता चल रहा है? इससे हमें ये पता चल रहा है कि किसी भी लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ाने पर, है ना, टेम्परेचर बढ़ाने पर वेपर प्रेशर बढ़ता है। ठीक, लिक्विड का टेम्परेचर जैसे जैसे हम बढ़ाते जाएंगे वेपर प्रेशर वैसे वैसे क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक, और जब वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाएगा तो वो लिक्विड क्या करेगा, उबलने लगेगा। ठीक, क्लियर है कि नहीं कि किसी भी लिक्विड का किसी भी लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होता है, उसका वेपर प्रेशर, उसका वेपर प्रेशर बढ़ता है। ठीक, किसी भी लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ाने पर वेपर प्रेशर बढ़ता है और जब ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है तो वो क्या होने लगता है, बॉयल होने लगता है। ठीक, और इसी को आप क्या कहते हो, क्वथनांक कहते हो, है ना। तो अब देखो हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि किसी भी प्योर सॉल्यूट और सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर और टेम्परेचर से देखो क्या रिलेशन होता है, उसको हम एक ग्राफ देखते हैं, उस ग्राफ से इसको हम सॉल्व करेंगे। क्या कह रहे हैं कि प्योर सॉल्वेंट और सॉल्यूशन, इन दोनों के वेपर प्रेशर का टेम्परेचर के साथ क्या रिलेशन है, उसके लिए हम एक ग्राफ देखेंगे और फिर इसको सॉल्व करके हम प्रूव करेंगे कि Elevation Of Boiling Point एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। ठीक, तो आइए अब हम ग्राफ देखते हैं। इसमें graph between vapour pressure of pure solute and solvent with temperature, temperature के साथ प्योर सॉल्यूट और सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर का ग्राफ। ठीक, और इसी के हेल्प से हम प्रूव करेंगे कि Elevation Of Boiling Point एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। इस साइड टेम्परेचर है, ठीक, इस साइड वेपर प्रेशर है, है ना। ठीक, अब देखो हम दो चीजें लिए हैं, सॉल्यूट प्योर और पूरा क्या है, सॉल्यूशन है, सॉल्वेंट नहीं, सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन है। ठीक, अब देखो कैसे ग्राफ इसका चलता है। ठीक, देखो इस तरीके से होता है। ये क्या है, ये सॉल्यूट होता है और ये क्या है, सॉल्यूशन। ये क्या है, ये सॉल्यूट और सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर हैं। सॉल्यूट का वेपर प्रेशर सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर से हमेशा ज़्यादा होता है। अब भी हम बताए थे क्योंकि वेपर प्रेशर आप पीछे भी पढ़ के आए हो, तो सॉल्यूट का वेपर प्रेशर जिसको हम ए मान लें और सॉल्यूशन जिसको हम बी मान लें, तो हम क्या कह रहे हैं कि हमेशा प्योर सॉल्यूट का वेपर प्रेशर सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर के कंपेरिजन में क्या होता है, ज़्यादा होता है। ठीक, अब अगर हम इसके बॉइलिंग पॉइंट को टी नॉट मान लें और इसके बॉइलिंग पॉइंट को टी मान लें, तो दोनों में डिफरेंस कितना है भाई, ये डिफरेंस क्या है, डेल्टा टी बी। यही था ना कि क्या कह रहे हैं हम, ये प्योर सॉल्यूट का वेपर प्रेशर का ग्राफ है और ये प्योर सॉल्वे, ये सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर का ग्राफ है। अगर हम सॉल्यूट के बॉइलिंग पॉइंट को टी नॉट मान लें और सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट को टी मान लें, तो दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा, डेल्टा टी भी होगा। ठीक, अब हम मान लें कि इसका वेपर प्रेशर किसका, सॉल्यूट का वेपर प्रेशर कितना है, पी नॉट है, जो कि आप पीछे पढ़ कर आए हो, और इसका वेपर प्रेशर कितना है, इसका वेपर प्रेशर पी एस है। ठीक, हम इतना मान रहे हैं कि सॉल्यूट का वेपर प्रेशर पी नॉट है और इसका वेपर प्रेशर पी एस है। अब हम पूछेंगे बताओ ये क्वथनांक में कितना की बढ़ोतरी हुई, तो आप कहोगे delta T B equal to क्या कहोगे? देखो कि आप delta T B equal to बोल दोगे कि टी माइनस टी नॉट, क्योंकि ये तो बड़ा था, तो टी माइनस टी नॉट। इतना बता सकते हैं आप कि delta T B equal to T minus T naught. ठीक, अब हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि टी नॉट टेम्परेचर पर, टी नॉट टेम्परेचर पर, इसको आप भी बराबर ले सकते हैं, ऐसे जा रहा है, आप यहाँ से भी ले सकते हैं कि टी नॉट टेम्परेचर पर सॉल्यूट का वेपर प्रेशर पी नॉट है और सॉल्वेंट का पी एस है। क्या है? T naught at T naught temperature, क्या vapour pressure of pure solute is P naught and solution is P S. कोई दिक्कत? क्या कह रहे हैं? टी नॉट टेम्परेचर पर क्या प्योर सॉल्यूट का वेपर प्रेशर पी नॉट है और सोल्यूशन का वेपर प्रेशर पी एस है। ठीक, तो अब हम कह रहे हैं कि वेपर प्रेशर में होने वाली कमी, तो वेपर प्रेशर में होने वाली कमी क्या होगा भाई? आपको अच्छे से पता है कि आप प्योर सॉल्यूट का क्या होता है, ज़्यादा होता है, सोल्यूशन के तुलना में क्या होता है, कम होता है, तो हो जाएगा P naught minus P S. ये क्या है? वेपर प्रेशर में होने वाली कमी, है ना। तो अब क्या कह रहे हैं, for dilute solution, dilute solution के लिए ये दोनों लगभग पैरेलल हो जाते हैं, देख रहे हो, है ना। फॉर अ डाइल्यूट सोल्यूशन ये दोनों लगभग पैरेलल हो जाते हैं, तो इसलिए कि क्वथनांक का उन्नयन यानी डेल्टा टी बी इस वेपर प्रेशर के प्रपोर्शनल हो जाता है, तो इसलिए डेल्टा टी बी, है ना, डेल्टा टी बी प्रपोर्शनल हो जाता है P naught minus P S के। कुछ समझ पाए कि नहीं हम क्या कह रहे थे? देखो आराम से समझो, चीज़ें टफ है पर समझ सकते हो। हम कह रहे थे कि हम ग्राफ प्लॉट करते हैं क्या vapour pressure of pure solute और सोल्यूशन का टेम्परेचर के साथ। तो ये टेम्परेचर है, ये ठीक। तुम बताओ टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो वेपर प्रेशर बढ़ेगा, इसलिए ग्राफ ऊपर जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं वेपर प्रेशर वैसे बढ़ रहा है, क्योंकि आप पीछे पढ़े थे, ठीक। अब ये प्योर सॉल्यूट है, ये सॉल्यूशन यानी सॉल्यूट था पर इसमें नॉन वोलाटाइल डाल दिए हैं। तो जब ये प्योर सॉल्यूट है तो इसका वेपर प्रेशर हमेशा ज़्यादा होगा, किसके कंपेरिजन में? प्योर ये सोल्यूशन के कंपेरिजन में। तो इसलिए इसका वेपर प्रेशर ज़्यादा है, इसलिए इसका ग्राफ ऊपर है, और इसका कम इसलिए इसका नीचे है, ठीक। उसके बाद क्या कह रहे हैं कि जब इसका वेपर प्रेशर ज़्यादा है तो अब सॉल्यूट का जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या है, टी नॉट है, और सोल्यूशन का क्या है, टी है।
अब आप जानते हो कि सोल्यूशन का क्या टेम्परेचर बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, किसके तुलना में, सॉल्यूट के तुलना में। तो हम कह रहे हैं कि Elevation Of Boiling Point, कि ये बॉइलिंग पॉइंट में कितनी की बढ़ोतरी हुई, कितना बढ़ा, तो कितना बढ़ा, Elevation Of Boiling Point कितना हुआ। तो आप क्या बोले कि सर सोल्यूशन वाली वैल्यू बड़ी है, बड़ी में से छोटी को घटा दीजिए, तो हम टी माइनस टी नॉट कर दिए, रोक दिए उसी पे, ठीक, इतना क्लियर। अब हम क्या कह रहे हैं कि प्योर सॉल्यूट का वेपर प्रेशर पी नॉट है, सोल्यूशन का वेपर प्रेशर पी एस है, जो आप पीछे पढ़ करके आए थे। तो जब हम पूछे कि इसका वेपर प्रेशर पी नॉट है, इसका पी एस है, तो हम कह रहे हैं कि वेपर प्रेशर में कितनी की कमी आई, तो आप क्या करोगे, बड़े में से छोटा घटा दोगे। तो आप जानते हो ना सॉल्यूट का वेपर प्रेशर ज़्यादा होता है सोल्यूशन के तुलना में, तो अब क्या किए, P naught minus P S कर दिए, ठीक। अब हम क्या कह रहे हैं कि for a dilute solution, dilute solution के लिए ये जो है Elevation Of Boiling Point और वेपर प्रेशर लगभग पैरेलल हो जाते हैं, इसलिए ये इसके प्रपोर्शनल हो जाता है। तो Elevation Of Boiling Point और डिप्रेशन ऑफ क्या वेपर प्रेशर एक दूसरे के प्रपोर्शनल हो जाते हैं। तो यही तो बात हम कह रहे हैं कि ये दोनों एक दूसरे के प्रपोर्शनल हो जाते हैं। और आप जानते हो, पहले से ही जानते हो अकॉर्डिंग टू राउल्ट लॉ क्या कि P naught minus P S है ना, पी नॉट या minus P S proportional to क्या होता है, मोल फ्रैक्शन, मोल या फिर मोल बोलो या फिर तुम मोल फ्रैक्शन बोलो, सिंपल सी बात है, मोल फ्रैक्शन, ठीक। तो क्या हम इसकी जगह पर मोल फ्रैक्शन तो ये लिख सकते हैं, तो क्या हम लिख सकते हैं delta T B proportional to mole fraction, है कि नहीं। तो यानी डेल्टा टीबी, यानी डेल्टा टीबी क्या था, Elevation Of Boiling Point किसके प्रपोर्शनल हो गया, मोल फ्रैक्शन के। तो इससे ये प्रूफ हो गया कि ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ठीक। ये बहुत इजी टॉपिक था, आपको बस आसानी से समझना था, ठीक। अगर किसी को कोई दिक्कत हुआ तो एक बार हम रिकवर करते हैं फटाक से, फिर आगे बढ़ते हैं। हमने क्या कहा था, हमने कहा था कि बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट वह टेम्परेचर होता है जिसपे किसी भी, हाँ, किसी भी पदार्थ का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है और वो बॉयल करने लगता है, उबलने लगता है। तो हम एक प्योर सॉल्वेंट लिए थे और एक सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट दोनों लिए थे। तो सॉल्वेंट का इसका क्या था, वेपर प्रेशर पी नॉट होता है और इसका क्या होता है, पी एस होता है, ठीक। तो प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर ज़्यादा होता है, इसका कम होता है। तो वेपर प्रेशर में जो अगर डिफरेंस पूछें तो P naught minus P S रहेगा, इसको याद रखे रहो। पर हम बॉइलिंग पॉइंट पूछ रहे थे, तो बॉइलिंग पॉइंट इसका ज़्यादा था, इसका कम, तो क्या आप रखे थे इसको, हम आप इसका टी नॉट माने थे, इसको टी माने थे, तो टी माइनस टी नॉट किए थे। क्या बॉइलिंग पॉइंट में जो डिफरेंस होता था उसको क्या करते थे, डेल्टा टी बी से लिखते थे, ठीक। उसके बाद हम एक ग्राफ बनाए और ग्राफ फिर उसके बाद हम क्या रहे हैं, वेपर प्रेशर देखो P naught minus P S देखो यहीं से उठा करके लाए हैं। और फिर क्या रहे हैं कि ये किस पे डिपेंड करता है, मोल्स पे। तो जब ये इसके प्रपोर्शनल है तो इसकी जगह पर ये नहीं रख सकते तो रख दिए, तो प्रूफ हो गया कि Elevation Of Boiling Point क्या है, एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, कोई दिक्कत नहीं। अब इस यहाँ से एक फार्मूला डिराइव्ड होता है जिसपे न्यूमेरिकल्स आते हैं, आइए देखते हैं वो फार्मूला क्या है। चलिए देखिए, ठीक, तो क्या कह रहे हैं, molecular weight of boiling point elevation. Boiling point से रिलेटेड क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जाम में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मैक्सिमम टाइम ये पूछे जाते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम उसी को बता रहे हैं। तो क्या है, हम लोग M equal to one thousand K B W upon delta T B W, हम इसी से सारे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं। इसमें कौन क्या है ये जान लीजिए, फिर इसका numerical के प्रैक्टिस भी करते हैं। यहाँ एम है मॉलिकुलर वेट, क्या है, मॉलिक्यूलर वेट, है ना। एम जो है मॉलिक्यूलर वेट है, किसका, पदार्थ का, जो दिया जाएगा आपको। और ये केबी क्या है, केबी क्या है आपका, ये है Elevation Of Boiling Point. क्या है भाई, elevation of boiling point. Small W क्या है, weight of solute. Capital W क्या है, स्मॉल डब्ल्यू को ऐसे बना रहे हैं हम, वेट ऑफ सॉल्वेंट। ठीक, याद रखिएगा स्मॉल डब्ल्यू सॉल्यूट का वेट है, कैपिटल डब्ल्यू क्या है, सॉल्वेंट का वेट है। ठीक, और मोलल, अ, डे-, ये डेल्टा टी बी क्या है, मोलल क्या है, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट, है ना। क्या है भाई, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। ठीक, सॉरी एक चीज मिस्टेक हुआ, ये नहीं, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट के बी ये है और ये Elevation Of Boiling Point ये है डेल्टा टी बी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, मेरी तरह मिस्टेक मत कीजिएगा। देखिए क्या था formula, M equal to one thousand K B W upon delta T B W, जहाँ एम है मोलर मास ऑफ सब्सटेंस जो दिया जाएगा, डेल्टा टी बी क्या है, Elevation Of Boiling Point. याद रखिएगा कि बॉइलिंग पॉइंट में कितना एलिवेशन हो रहा है, कितना बढ़ रहा है। Small W weight of solute, capital W weight of solvent. ठीक, और ये के बी क्या है, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट है, के बी कांस्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक, अब इस पे न्यूमेरिकल्स आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है और आइए हम उसका प्रैक्टिस करते हैं। चलिए देखते हैं कि वो कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए ये एक numerical है, क्या कह रहा है, in liquid solution of glucose 12 gram glucose molecular weight 180 है, है ना। कह रहा है dissolve in 100 grams of water, which boiling point 100.34 degree centigrade and the boiling point of pure water 100 degree Celsius. Find out the mol-, uh, molar elevation constant. क्या कह रहा है कि ग्लूकोज के जलीय विलयन में 12 ग्राम ग्लूकोज 100 ग्राम जल में घुला है और ग्लूकोज का अणुभार 180 है। ठीक, कह रहा है कि अगर उस जलीय विलयन का क्वथनांक 100.34 डिग्री सेल्सियस हो और शुद्ध जलीय विलयन का क्वथनांक 100 हो तो क्या मोलल उन्नयन स्थिरांक ज्ञात कीजिए। मोलल उन्नयन स्थिरांक आप फार्मूला पढ़े हैं M equal to one thousand K B W upon delta T B capital W, ये पढ़े हैं। ठीक, तो आपको एम दे रहा है क्वेश्चन में, था के बी क्वेश्चन में पूछ रहा है। ठीक, तो डेल्टा टी बी की बात करें तो आप हमेशा याद रखिएगा कि डेल्टा टी बी ये डिफरेंस होता है। कभी भी बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन आया तो आप हमेशा डेल्टा टी बी फाइंड करने के लिए बड़े वाले वैल्यू से छोटा घटा देंगे। अगर एक वैल्यू नहीं भी दिया फिर भी आप 100 माइनस करेंगे क्वेश्चन में। क्यों करेंगे? क्योंकि वाटर की बॉइलिंग पॉइंट 100 से स्टार्ट होती है, तो इसलिए 100 माइनस करना पड़ता है। तो ये क्या होगा, delta T B equal to क्या होगा, 100.34 माइनस 100, तो क्या जाएगा बराबर 0.34 डिग्री सेल्सियस। ठीक, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब एम क्या है आपका 180, ठीक, स्मॉल डब्ल्यू क्या है, विले क्या है, स्मॉल डब्ल्यू, स्मॉल डब्ल्यू कितना था कि विले कौन है भाई, 12 ग्राम। कैपिटल डब्ल्यू कितना है भाई, 100 ग्राम। तो बताइए अब ये नहीं निकल सकता, तो क्या हो जाएगा, K B equal to, K B equal to M into delta T B, delta T B W upon में 1000 डब्ल्यू, ये हो जाएगा फॉर्मूला, यही ना होगा भाई। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब आप सारे वैल्यू को रख दीजिए, K B equal to M कितना है 180 इंटू डेल्टा टी बी कितनी है 0.34, कैपिटल डब्ल्यू 100 अपॉन में 1000 इंटू स्मॉल डब्ल्यू, कहाँ गया स्मॉल डब्ल्यू 12। ठीक, ये देखिए ऐसे हटा लीजिए इसको। ठीक, फिर आप चाहो तो देखो ये देखो ये भी हटा लो। फिर जब सॉल्व करोगे तो के बी की तुम्हारी वैल्यू सॉल्व करने के बाद तुम्हारा कितना आएगा, आएगा तुम्हारा 0.51 degree Celsius, 0.51 degree Celsius molar by molar.
ठीक, तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। है इजी। एक और क्वेश्चन का आप प्रैक्टिस कर लीजिए, देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है in a solution of organic compound 6 gram compound dissolve in 100 grams of water, which boiling point is 100.51 degree Celsius, find out the molecular weight of the compound, है ना। क्या कह रहा है कि एक कार्बनिक यौगिक के जलीय विलयन में 6 ग्राम यौगिक यानी 6 ग्राम कंपाउंड 100 ग्राम वाटर में घुला है और उस सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट यदि 100 है तो उस सोल्यूशन का मो-, मतलब उस ऑर्गेनिक कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट फाइंड कीजिए। आप पढ़े थे M equal to 1000 K B W upon में डेल टी बी डब्ल्यू, ये पढ़े थे। क्वेश्चन में आपको 1000 क्लियर है, स्मॉल डब्ल्यू दिया ही है 6 ग्राम, कैपिटल डब्ल्यू बोल ही रहा है कि सॉल्यूट 6 ग्राम है, सॉल्वेंट 100 ग्राम है, बचा डेल टी बी। तो डेल टी बी क्या था, डिफरेंस था, हमने क्वेश्चन में बोला था आपसे कि देखिए अब यहाँ पर एक ही टेम्परेचर दिया है तो क्या आप डेल टी बी की जगह उसको रख देंगे? नहीं, आप नहीं रखेंगे। क्यों? क्योंकि क्वथनांक वाटर का क्या 100, तो इसलिए आपको 100.51 में से खुद से 100 डिग्री सेल्सियस माइनस करना होगा। अगर दो टेम्परेचर दिया तो ठीक, नहीं दिया तो आप खुद से करेंगे। क्लियर? हमेशा याद रखिएगा कि बॉइलिंग पॉइंट्स के numerical में डेल्टा टी भी डिफरेंस है दो का, तो आपको रखना ही रखना है। तो क्या आ जाएगा 0.51। ठीक, अब क्या है, अब रख दो सीधे फॉर्मूले पे, m equal to one thousand point five one, क्या है स्मॉल डब्ल्यू सिक्स अपॉन में क्या है डेल टी बी, ओहो हो ये देखो ये K B K B K B K B K B, question में के बी नहीं दिया गया है पर के बी होगा आपका के बी। देखिए के बी की वैल्यू दी गई है, ठीक, तो आप क्या करेंगे रख देंगे तो 1000, के बी क्या है 0.51 इंटू स्मॉल डब्ल्यू कितना है 6 अपॉन में डेल टी बी कितना आया वो भी 0.51 इंटू क्या हो जाएगा कैपिटल डब्ल्यू कितना है 100। ठीक, अब इसको सॉल्व कर दीजिए। ठीक, ये देखिए ये कैंसिल हो जाएगा तो m आपका कितना आएगा, आप जब सॉल्व कर देंगे तो आपका m आ जाएगा 16। ठीक, तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मतलब डेल टी बी में अगर दो टेम्परेचर दिया है तो ठीक, नहीं एक नहीं दिया है तो आपको खुद से 100 माइनस करना होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या Elevation Of Boiling Points के numerical को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि सबको फ़ायदा हो सके।
हम लोग मिलते हैं लास्ट वीडियो में इस चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक जो कि लास्ट है, क्या कि elevation, depression of freezing point, और उसको हम कवर करेंगे, उसका numerical को सॉल्व करेंगे। तब तक आप पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और अच्छ-, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।